शर्षिकाल दोस्तों, आज जब पकरांगे दसमी कलाज़ टॉपिक अंक गिनितिक लड़ी जनी की अर्थमेटिक प्रोग्रेशन हो इस दे बिच जो सब तो पहला पद होंदा है उसनों असी लिख दे हां फर्स्ट जिसनों असी ए ना लिख दे हां अते जडियां लगातार दो संख्यामा दे विच फर्क हुंदा है अंतर हुंदा है उसनों लिख दे हां दी ओहो लड़ी जिस विच दो लगातार संख्यामा जो हन उनना दा अंतर बराबर होवे ए सीरिस having same difference in conjective numbers इस आज पाल्ट अर्थमेटिक प्रोग्रेशन अब यास पंच पॉन इक दा सब तो पहला स्वाल इन विच अव दा फॉलिंग सिपेशन दस दा लिस्ट अफ नंबर इन बॉल्ब्स मेक एन अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एंड वाई हेट तितियां जडियां स्थितियां इन विच ओ केडी स्थिति विच जड़ी लडी है वो हो अंक दिने तक लडी है ता इरे विच सानु जड़ा सब तो पहला कोश्शन दिता है ता दसना है कि एह अंक गनेतिक लडी है जड़ा नहीं हुन जिमे की सानु पता है कि पहले किलोमेटर ली कराया किना है साथे कोल 15 रूपीज जी करसी इंग्लिश जी बचिकल करिये ता टेक्सी फेयर फॉर फस्ट किलोमेटर किना गजी 15 रूपीज पहले दो किलोमेटर दे ली ता उस दे बिच क्योंकि पहले किलोमेटर दे कराया जो है वो fix है second ता जो है वो 8 रूपीज है which add हो जाएगा ता 2 किलो मेटर बाद कुल करना कराया हो जाना है 23 रूपीज हो जाना एसे तरह 3 किलो मेटर देली पता कर देहां 23 दे विच 8 जिड़े आफ फिर तो जुड़ जानगे ता साधे कुल 31 ताहुन पहले 4 किलो मेटर ली त ता साधे कुल के ना आ गया 39 आ गया हुँज दो असी इस सीरीज नो देख देहां कि एहे 15 तेई इकत्ती उंताली है जो की बराबर फरक दे नाल है जिस दे विच्च हरे एक अगला पर जो है पिछले नालों अठ बरके है ता इसली एहे आंक के नितक लड़ी विच्च बिकॉस एबरी नेक्स टर्म इज एट मोर जैन दा प्रसीडिंग टर्म जैनि की पिछली टर्म नालों अठ ज्यादा है इस तरह एहे आंक के नितक लड़ी विच्च है सब्सक्राइब जिस बिच्तन के हाग है जदो एक वैक्वाम पंप सिलंडर भिच रहन दी हवा दी एक वालब जी वालबची हवा भिच्च हुँँग एक अगड़ा चार ही सा सा जड़ा है वो काट देंता है कि मतलब कि असी हरेक बार जरी हवा है, ओ 1.4 हिसा कट देने हाँ. The amount of air present in cylinder, when a vacuum pump removes 1 by 4 of the air remaining in the cylinder at a time. जनी कि जिनी उसदे बिच हवा हम दिया हर बार, उसदा 1 by 4 जड़ा है, असी मुग कर देने हाँ. मन लो शुरू बिचे cylinder बिच हवा दी मात्रा, 2 liter, जादा air in cylinder is equal to 2 liter. हरे एक स्ट्रॉक बिच वेक्यूम पंप इक बार बिच बची हवागा, 1 by 4 हिसा जो है, ओ हो हटा दना है. असी कह सकते हा, in each स्ट्रॉक, the vacuum pump removes 1 by 4 of the air in the cylinder at a time. इसलिए, फस्ट रंतो बार साड़िकोल किना बच जाएगा, 1 दे बिच्चो 1 by 4 पार जो है, वो माइनस कार दा माँगे, पर साड़िकोल किना आजएगा, 3 by 4 पार बच जाएगा. अगले step बिच किया, कि असी जड़ा 3 by 4 पार बच गया, एदा अगे 1 by 4 पार बिच्चो remove करना, कि इदे बिच्चो जिनना cylinder बिच पहला सी, cylinder बिच पहला सी साड़िकोल 3 by 4 पार, इसदे बिच्चो असी 3 by 4 दा 1 by 4 पार remove करना, ता साड़िकोल आजएगा 3 by 4, 3 by 4 इंट 1 by 4 जनी की 3 by 16, हुँँ जर असी एलसेम लमांगे, एलसेम साड़िकोल आजएगे 16, जो की साड़िकोल आजएगा 12 by 16 माइनस 3 by 16, जनी की 9 by 16 हिस्सा बच गारेगा, हुँँ नेक्स तरह हुँँ असी जो है लड़ी है, इस दे बिच दी दा मुल पता करांगी, ता पहला जिड़ी तती ही लड़ी है, ओहु अंक गरिटक लड़ी नहीं है, हुँँ का दिया हाँ इस दो आगला स्वाल, कोश्य नमर तेन, जिस्ते बिच कहा गया है कि खुदाई दे हर मीटर तो बाद, खूप टंदी लागत, जदो की इस दे पहले की जड़ो मीटर है, उस दी ला ता पहले मीटर ली खूदी पुटंदी लागत जो है, ओह है 150, उस दो बाद, पहले दो मीटर ली जनी की 150 जोड पंजा, साथे को ला जाएगा 200 पे, cost of digging a bell for 2 meters is equal to 200 रुपीज, ताहुन उस दो बाद, पहले 10 मीटर जनी जो पता कीता है, ओह है 200 जोड पंजा, जनी की 250 पे, ता इस तरह पहले 4 मीटर ली पता करांगे, ओह साथे को ला जाएगा 300 पे, ता होन, ज़दो असी इसनुँ सीरिज जे भीच लिख दे हां, ता साथे को जो है, डी दमोल ली पता करांगे, डी दमोल साथे को ला जाएगा 200 minus 150, जो की साथे को ला जान्दा है 55 पे, फिर 300 minus माइनस दो सो पंजार बराबर है पंजार पे, क्योंके एहे बराबर हैं, डी दा मॉल, ता इसलिए जो दित्ती हुई लड़ी है, वो हूँ अंक गिनितक लड़ी है. So, it is in AP, Arthematic Progression. इस तो बाद, next question है, अंक गिनितक लड़ी दे, अगले चार पद लिखो, जदों की पहला पद A अते सांजा अंतर D हो भी. Write first four terms of AP, whose first term is A है, and common difference is D. जो सानों question है, उदित्ते हैं, A दी वैल्यू 10, अते D दी वैल्यू भी 10. Second question है सादे कूल, उस दे बिच A दी वैल्यू मैनस दो, अते D दी वैल्यू 0. जो third question है, उस दे बिच सादे कूल है, A दी वैल्यू 4, अते D दी वैल्यू मैनस 3. Fourth question मिच सादे कूल है, A दी वैल्यू मैनस 1, अते D दी वैल्यू 1 बै 2. फिस्थ कोश्चन दे बिच साथे कुल है A दी वैलू माइनस 1.25 अथे D दी वैलू 0 माइनस 0.25 इस तरह आसी A समझो हन, सौल्व करने हन, ताहूं हूं सौल्व कर दे हाँ, इस ता पहला स्वाल, जिस्थे बिच A ब्राबर है 10, D ब्राबर है 10, मान लिया अंके जो लड़ी है साथे कुल, उस दे पद हन A1 ब्राबर, A1, A2, A3, A4, A5, ता A2 जो है उसनों पता करने लिए असी जो पहली पद है उसे बिच दी दा मुल जोड़ तमागे, ता 10 जोड़ 10 साथे कुल उत्तर आजाएगा B तीसरा पद पता करने लिए असी A जोड़ 2D पता करांगे, ता A2 जोड़ 10 जोड़ 10 जोड़ 10 जोड़ 10 जोड़ 10 जोड़ 10 जोड़ 4 इसे तरह ही साथे कुल A5 जोड़ 4D जोड़ 10 जोड़ 4 जोड़ 10 जोड़ 4 जोड़ 10 जोड़ 20 किनना 5 जोड़ 10 जोड़ 5 ता साथे कुल जड़ी आँक करने लिए आज़ेगे 10 B थी 4 आते 5 हो नसी करांगे, second question, A ब्राबर है, स्माइब रें Will है, minus 2 D is equal to 0 ता a1 जो है साथ a दे equal होएगा जैने की minus 2 a2 जो है वो होएगा a1 plus d जैने की minus 2 plus 0 जोदो भी किसे term देविच 0 plus कर दे हैं जा minus कर दे हैं कुछ भी difference नहीं पेंदा ता साथे कोला जाएगा minus 2 इसे तरह जो third term है a2 plus d जैने की second term plus d minus 2 plus 0 जैने की minus 2 इसे तरह first term साथे कोला जाएगी a3 plus d जैने की minus 2 plus 0 जैने की minus 2 इस तरह आंक गनेते के लिए याजड़ी वो हो आजाएगी साथे कोल minus 2 minus 2 minus 2 इस तरह आसी इह साम जो है solve कर सकते हैं होना सी करांगे question number 3 जिस्दे विच जो सानू term देते हैं वो हन a जो है साथी वो है 4 आते d है साथे कोल minus 10 ता a1 बरबर आएगा साथे कोल a जैने की 4 जैने की 4 जैने की 4 जैने की 4 plus minus 10 plus minus minus जैने की 4 जैने की 4 जैने की 4 जैने की minus 10 करांगे साथे कोला जैगा 1 a3 आएगा a2 plus d जैने की 1 minus 3 जैने की minus 2 इसे तरह a4 आएगा a3 plus d जैने की minus 2 minus 3 जैने की minus 5 इस तरह जो सड़ी एहे अंकिनिज के लड़ी है उँ आ जाएगी 4, 1, minus 2, minus 5. होना सी करांगे question number 4. जिस्दे विच्छ सानू terms दित्या हुए हैं, सानू कहा है कि a बराबर है minus 1, अधिक d बराबर है 1 बटा 2. ता a1 किस दे इकल होएगा a दे, जैने की minus 1 दे ही इकल होएगा, a2 सादे कुल आएगा a1 plus d, जैने की minus 1, plus 1 by 2. जदो असी LCM लेके question दो स्वालब करांगे, ता सादे कुल आजाएगा है minus 1 by 2. ता a3 आएगा सादे कुल, minus 1 by 2, plus 1 by 2, same term, plus, same term, minus, जैने की 0. a4 आएगा सादे कुल, a3 plus d, जैने की 0, plus 1 by 2, किसे भी टर्मदे बिच 0 एड करिए, कोई फर्क नहीं आएगा, ता 1 by 2 आजाएगा, ता इस तरह सादे कुल जो जित्ती हुए लड़ी है, वो आजाएगी, minus 1, minus 1 by 2, 0, and 1 by 2. होना सी करांगे, इसे कोश्चन दा, पार्ट नमबर 5, जिस दे बिच सानू, a ब्राबर है, minus 1.5, अते, d ब्राबर है, minus 0.5 के आजाएगा है. मनलो एही अर्थेमेटिक प्रोग्रेशन दे बिच हान, ते सादे कुल एही आजाएगा, a1 ब्राबर है, a2 ब्राबर है, फर्स्ट रम, प्रस्ट दी, जिनि की, minus 1.5, minus 0.5, दोने सेम साइन हान, ता एह सादे कुल आजाएगा, minus 1.5, a3 जो है, सेकेंड डर्म दे बिच, d जोडांगे, जनि की, minus 1.5, minus 0.5, जनि की, minus 1.5, इसे तरह, a4 करांगे, minus 1.5 दे बिच, 0.5 याड़ करांगे, सादे कुल, minus 2 आजाएगा, ता इस तरह, जो दृत्ती हुई लड़ी है, उसे बिच, जो सादे कुल, अंक गुनि की लड़ी बनेंगी, वो आजाएगी, minus 1.25, minus 1.50, minus 1.75, and minus 2.